Hello everyone, welcome to Inspire Classes. ये हमारा एक्सक्रीशन का पार्ट नंबर टू है। हम लोगों ने लास्ट क्लास में किडनी के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा था। सबसे पहले तो ये पढ़ा था कि बेसिक एक्सक्रीटरी सिस्टम के कौन-कौन से पार्ट होते हैं। आपको बहुत सारी बातें यहाँ पे बताई थी, लाइक हमारी बॉडी में स्किन होती है, लंग्स होते हैं, हमारा लिवर होता है, इस तरह से किडनी होती है। तो ये बहुत सारे पार्टीशंस मिलके हमारी बॉडी का पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम बनाते हैं। बट मेजॉरिटी में जो हमारे सिलेबस में है वो सिर्फ यूरिनरी सिस्टम था, जिसके अंदर किडनीज़ के बारे में आपको पढ़ना था। पूरा सेटअप को बताया था कि जो हमारी किडनीज़ होती हैं वो उस ब्लड को प्योरीफाई करेंगी, वहाँ से वो दो वो ब्लड दो पाइप के ज़रिए जिन्हें यूरेटर बोलते थे, वहाँ से जाके वो यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर हो जाएगा, और यूरिनरी ब्लैडर में स्टोर होने के बाद बाद में वहाँ से वो यूरेथ्रा के थ्रू बॉडी से पास कर दिया जाएगा। तो इस तरह का बेसिक स्ट्रक्चर भी किडनी का आपको वहाँ पे बता दिया था पूरा का पूरा। आज हम लोग किडनी के अंदर जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जो एक्चुअलिटी में यूरिन फॉर्मेशन का काम करते हैं, जिनको हम Nephron बोलते हैं। भाई बेसिक फिल्ट्रेशन यूनिट तो आपकी Nephron ही हुई ना। किडनी के अंदर जो Nephron होंगे फिल्ट्रेशन का काम तो वही कर रहे हैं। तो एक सिंगल Nephron की स्ट्रक्चर कैसी होती है दिखने में, आज उसको पढ़ाऊंगा, और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में पूछी जाती है। डायग्राम आपको बनाना आना चाहिए Nephron का, एक दो बार प्रैक्टिस करोगे आराम से आ जाएगा, बहुत मुश्किल नहीं होता कुछ भी, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज Nephron के स्ट्रक्चर के बारे में। काफ़ी कुछ आपको जानने को मिल जाएगा, और उसके लास्ट में हम लोग जाके कुछ जो इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं किडनी के बारे में उनको भी कवर करेंगे आज, ठीक है ना। चलिए अब देखो, स्ट्रक्चर ऑफ Nephron की बात करें तो हेडिंग तो हमारे पास ये हो गई, यही वाला जो डायग्राम है इसी की आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको यही बहुत अच्छे से अपनी नोटबुक में बनाना है। अब बहुत डरने की ज़रूरत नहीं है, इसके सारे पार्ट यूं चुटकियों में क्लियर हो जाएंगे। अब देखो बहुत ध्यान से मेरी बात, आपको रेड कलर का एक नेटवर्क दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे पूरा का पूरा। तो जो रेड कलर का पूरा ये नेटवर्क है ये आपकी ब्लड कैपिलरीज का नेटवर्क है। मतलब ब्लड कैपिलरीज आपकी किडनी के अंदर ब्लड को लेके आती है ना, एक इम्प्योर ब्लड को लेके आती हैं जिसके अंदर बहुत सारे आ, वेस्ट मटेरियल होते हैं जिनको बॉडी से बाहर करना होता है। तो ये किडनी उनको यहाँ पे ले, किडनी के अंदर ये ब्लड कैपिलरीज उनको यहाँ पे लेके आ रही हैं, और उसका पूरा नेटवर्क पूरे एंटायर Nephron पे लिपटा हुआ है। Nephron कौन सा है इसमें से, जो लाइट ब्लू कलर में तुम्हें सेक्शन दिखाई दे रहा है पूरा घुमा हुआ, तो ये सिंगल एक Nephron है। कहाँ से, इस तरह का जो ये आपके पास सी शेप में कैप्सूल है, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ से ये यू शेप में हमारे पास आया यहाँ तक, ऐसे ही लगभग यहाँ तक। बाकी ये कलेक्टिंग डक्ट जो होती है कॉमन डक्ट होती है, इस साइड से भी कोई Nephron जुड़ा हुआ होगा, इस साइड से भी कोई Nephron जुड़ा हुआ होगा, ऊपर के साइड से भी कोई होगा, और नीचे भी और Nephron होंगे। तो कलेक्टिंग डक्ट को फिलहाल अगर हटा दूं तो उसके बाद यहाँ तक का जो पोर्शन है ये ब्लू कलर का, ये सारा सेक्शन एक सिंगल Nephron होता है हमारे पास। ये बात आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। पूरे Nephron के एंटायर स्ट्रक्चर पे क्या है, ब्लड कैपिलरीज हैं। अब ब्लड कैपिलरीज पूरे एंटायर स्ट्रक्चर पे क्यों हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें जो शुरुआत में वहाँ से सीक्रेट हो गई यानी फिल्टर हो गई, उनको बाद में रीअब्जॉर्ब भी करना होता है। बहुत अलग तरह की डिजाइनिंग गॉड ने हमारे Nephron की की है, बहुत अच्छे से उसको समझेंगे। चलो शुरू करते हैं, कुछ बेसिक बेसिक सी बातें इस डायग्राम को अच्छे से समझ लेते हैं। पार्टीशंस में कुछ नहीं, आराम से समझ में आ जाएगा।
देखो जो गंदा ब्लड है जिसमें वेस्ट मटेरियल है वो यहाँ से एंटर करेगा। नाम क्या है इस आर्टरी का? एफरेंट आर्टरियोल। ए से स्टार्ट है, याद रखना, एफरेंट आर्टरियोल है। और इसकी जो थिकनेस होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है। क्यों होती है? धीरे धीरे अभी आगे समझ में आ जाएगा। थोड़ी सी थिकनेस ज़्यादा होती है। यहाँ से ब्लड लेके आएगा, पर्टिकुलर जो गंदा ब्लड है, यहाँ पे कैपिलरी का एक गुच्छा है पूरा का पूरा, है ना, एक जाल सा बना हुआ है पूरा कैपिलरीज का, बारीक बारीक सी कैपिलरीज हैं, आपस में कनेक्टेड हैं सारी की सारी। उस जाल को, उस कैपिलरी के गुच्छे को हम बोलते हैं ग्लोमीरुलस। क्या बोलते हैं? ग्लोमीरुलस। तो glomerulus is nothing but the network of capillaries present in this C shape bag. जो ये सी शेप का बैग जैसा स्ट्रक्चर तुम्हें नजर आ रहा है, इसको बोलता है Bowman capsule. This is the most important section बच्चों, एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं कि बोमेन कैप्सूल क्या होता है, ग्लोमेरुलस क्या होता है। तो बोमेन कैप्सूल वो सी शेप का बैग हो गया जो हमारे Nephron का एक सेक्शन होता है, एक पार्ट होता है। सबसे पहले जो भी फिल्ट्रेशन होगा ना, जैसे ये आपकी कैपिलरीज का नेटवर्क है, गुच्छा है कैपिलरीज का, इसको ग्लोमेरुलस बोलते हैं। तो यहाँ से गंदा ब्लड आएगा, यहाँ पे फिल्ट्रेशन होने के बाद वो सारी चीज़ें कहाँ पे गिर जाएंगी? इस बैग के अंदर, इस बोमेन कैप्सूल के अंदर इकट्ठी हो जाएंगी। आपको एरो बने हुए दिखाई दे रहे होंगे यहाँ से। उसके बाद वो आगे मूव ऑन होएगा। तो यहाँ पे ब्लू वाली स्ट्रक्चर जो है ये जो आपको क्या कहलाती है? बोमेन कैप्सूल कहलाती है। कैप्सूल जैसा कुछ है, सी शेप में एक बैग जैसा होता है। तो ये कैपिलरीज का नेटवर्क भी समझ में आ गया, ग्लोमेरुलस बोलते हैं इसको। अच्छा, यहाँ से जब ब्लड एग्जिट होगा, यहाँ पे काफ़ी कुछ फिल्ट्रेशन हो चुका होगा, उसके बाद जो बचा कुचा ब्लड है वो आगे जाएगा। आगे कैसे जाएगा? आगे जाएगा इफरेंट आर्ट्रियोल के थ्रू। तो यहाँ पे एफरेंट आर्ट्रियोल से एंट्री होती है, फिर ग्लोमेरुलस से पास आउट होने के बाद वो एग्जिट होता है किससे? इफरेंट आर्ट्रियोल से होता है। और इफरेंट आर्ट्रियोल का जो, अ, डायमीटर होता है वो थोड़ा नैरो होता है। अब इससे सोचो क्या होगा, एक कॉमन सेंस वाली बात कि यहाँ पे जब ज़्यादा डायमीटर है एफरेंट आर्ट्रियोल पे तो ज़्यादा ब्लड एंटर करेगा, बट एग्जिट साइड पे ज़्यादा ब्लड जा नहीं सकता क्योंकि एग्जिट वाला दरवाज़ा छोटा है। यानी एंट्री वाले दरवाजे बड़े हैं तो ज़्यादा लोग आ जाएंगे, एग्जिट वाला दरवाज़ा छोटा है तो ज़्यादा बाहर निकल नहीं पाएंगे। इसका मतलब उस रूम के अंदर एक प्रेशर क्रिएट हो जाएगा। सोचो किसी भी हॉल में एंट्री का तो मान लिया चार दरवाजे हैं, एग्जिट के दो दरवाजे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है लोग ज़्यादा आएंगे और कम वहाँ से बाहर निकल पाएंगे, तो रूम के अंदर क्राउड ज़्यादा हो जाएगी, नहीं हो जाएगी। तो इसी तरह से जब यहाँ से ब्लड लगातार पास आउट होके आ रहा है, बाहर इतनी तेज़ी से निकल नहीं पा रहा, तो यहाँ पे एक प्रेशर क्रिएट होता है इस ग्लोमेरुलस के अंदर। उस प्रेशर की वजह से ही इसमें से बहुत सारे सब्सटेंस फिल्टर होके बोमेन कैप्सूल के अंदर आ जाते हैं। इतनी बात समझ में आ रही है? डायग्राम में कुछ भी कॉम्प्लिकेसी नहीं है, डिपेंड करता है आपने इसको कितने अच्छे से समझा हुआ है। अगर बहुत अच्छे माइंड से लेके बैठोगे कि ये डायग्राम तो यूं ही चुटकियों में हो जाएगा, तो मेरी गारंटी है इसमें कुछ भी नहीं है, ये बहुत आसान डायग्राम है, बन भी जाएगा बड़े आराम से। क्या करना है, एक बार आप ब्लू वाला ये जो ये पार्ट है इसको जस्ट बनाओगे, उसके बाद ये जो रेड वाला सेक्शन है इस तरह की कैपिलरी बना देना, कुछ नहीं है, बहुत मुश्किल डायग्राम नहीं है। Nephron के बहुत बेकार बेकार डायग्राम आपको मिल जाएंगे, बट ये सबसे आसान डायग्राम है Nephron का जो आपको नेट पर मिल सकता है। ठीक है, तो अभी बोमेन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस तक की बात हुई है, ये प्रेशर का लॉजिक जो है आगे भी आएगा, वहां बता दूंगा।
इसके बाद जो फिल्ट्रेशन होके यहाँ पे बोमेन कैप्सूल में इकट्ठा हो गया, अब ये यहाँ से जो एक कॉयल ट्यूब दिखाई दे रही है, कॉयल कॉयल से इसे गोल गोल होती है, तो ये दो आपको कैसे गोल गोल पार्ट दिखाई दे रहे हैं। इस सेक्शन को, जो ब्लू वाला सेक्शन है उसकी मैं बात कर रहा हूँ, इसको बोलते हैं पीसीटी। ये सेक्शन जो Nephron का है, this is called PCT. PCC, PCT stands for proximal convoluted tubule. तो ये सेक्शन पीसीटी कहलाता है। इस पीसीटी वाले सेक्शन में भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो यहाँ पे फिल्टर हो गई थी, इनको वापस ब्लड के अंदर डालना पड़ेगा, यानी ब्लड में वो रीअब्जॉर्ब होंगी। यानी इस ब्लू वाले सेक्शन से जब कोई चीज़ वापस ब्लड कैपिलरी में जाएगी तो उसको बोलेंगे Selective re-absorption. Selective re-absorption का मतलब इस जगह पे बोमेन कैप्सूल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी रिस्के या लीक होके आ गई हैं जिनको वापस ब्लड में पहुंचाना ज़रूरी है। तो इस पर्टिकुलर ब्लू वाले सेक्शन से जब ब्लड पास आउट होके, जो फिल्ट्रेशन है वो मैं कहूँगा वो पास आउट होके जाएगा, तो वहाँ से बहुत सारी चीज़ें वापस इन ब्लड कैपिलरी के नेटवर्क में रीअब्जॉर्ब हो जाएंगी। और साथ-साथ कुछ ऐसी चीज़ें ब्लड में अभी भी प्रेजेंट थी जो यहाँ पे फिल्टर नहीं हो पाई। भाई सब कुछ यहाँ पे थोड़ी ना फिल्टर हो गया होगा, कुछ चीज़ें ब्लड में अभी भी ऐसी बची हुई हैं जो फिल्टर नहीं हो पाई, तो वो चीज़ें इस जगह पे वापस ब्लड कैपिलरी से कहाँ पे डाल दी जाएंगी, इस पीसीटी वाले सेक्शन में डाल दी जाएंगी। यानी दोनों काम पैरेलली हो रहे होंगे। पीसीटी वाले सेक्शन से कुछ चीज़ें वापस ब्लड में जाएंगी, यानी जिसे बोलते हैं Selective re-absorption, और ब्लड कैपिलरी से भी कुछ चीज़ें वापस पीसीटी के अंदर आएंगी, उसको बोलते हैं tubular secretion. ये सारे स्टेप्स आएंगे, टेंशन ना लो, ठीक है। चलो अब ये ब्लू वाला सेक्शन आगे ऐसे यू शेप में मुड़ गया। अब ये यू शेप में जब ये ब्लू वाला सेक्शन मुड़ गया, इस लूप को, इस यू शेप की स्ट्रक्चर को बोलते हैं लूप ऑफ हीनल। क्या बोलते हैं? लूप ऑफ हीनल। तो ये लूप ऑफ हीनल ऐसे दिखाया हुआ है, ठीक है, ऐसे बना लेना। वैसे कायदे में ये डायमीटर जो है ना, जितना यहाँ पे डायमीटर होता है ऐसा डायमीटर सेम टू सेम यहाँ पे नहीं होता, थोड़ा फर्क होता है थिकनेस में। एक एग्जैक्ट डायग्राम आएगा उसमें दिखा दूंगा, फिलहाल आप ऐसे बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे ये खत्म हो गया लूप ऑफ हीनल। अब फिर से कॉन्वोल्यूशन आ गया, फिर से ये राउंड राउंड आ गया, नहीं आ गया ब्लू वाले शेप में। इस राउंड राउंड शेप को बोलते हैं डीसीटी, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल, ठीक है। डीसीटी फुल फॉर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सेक्शन कहलाएगा डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल। इसके चारों तरफ भी ब्लड कैपिलरी हैं, तो डीसीटी के अंदर भी सेम टू सेम काम होगा। कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो ब्लड कैपिलरीज के अंदर एंटर करेंगी, यानी कि क्या हुआ, Selective re-absorption हुआ। कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो ब्लड कैपिलरीज से वापस डीसीटी में आ जाएंगी, that means tubular secretion हुआ। तो याद रखना Selective re-absorption और tubular secretion यहाँ से पैरेलली होते रहते हैं। सबसे ज़्यादा Selective re-absorption जो होता है पूरे एंटायर Nephron में वो होता है पीसीटी के अंदर। पीसीटी वो सेक्शन है जहाँ पे Selective re-absorption मैक्सिमम रेट पे होगा। Urine नहीं बनाया अभी, ध्यान रखना। यहाँ से पास आउट होके यहाँ पे गया पीसीटी में, फिर लूप ऑफ हीनल के थ्रू यहाँ पे गए डीसीटी में। अब डीसीटी में जब फाइनली tubular secretion और रीअब्सॉर्प्शन हो चुका होगा, उसके बाद जो एंटर करेगा इस पाइप के अंदर, इसको कलेक्टिंग डक्ट बोलते हैं, जो सब Nephron से Urine को कलेक्ट कर रहा होगा, तो ये जो यहाँ एंटर करेगा उसको Urine बोलेंगे।
ऐसा मत बोल देना कि एफरेंट आर्ट्रियोल से ब्लड एंटर करा, यहाँ पे जो फिल्टर होके छन गया ये यूरिन है ना, ये यूरिन नहीं है। इसमें तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी आ गई हैं जिनको वापस ब्लड ले लेगा कि ये तो मेरी है, मुझे वापस दे दो। तो जब यहाँ से पास आउट होके वो आपका फिल्ट्रेशन जाएगा तो बहुत सारी चीज़ें इस सेक्शन में ब्लड के अंदर चली जाएंगी। तो जब कोई चीज़ आपके इस पीसीटी से ब्लड में जा रही है तो उसे बोलते हैं, मैंने आपको बताया, Selective re-absorption. और ब्लड कैपिलरी से पीसीटी में आ रही है तो उसको क्या बोलते हैं? Tubular secretion. Loop of Henle में सबसे कम होता है आपका सिक्रेशन और रीअब्जॉर्प्शन वाला काम होता है, थोड़ा बहुत होता है, कम होता है बहुत। फिर डीसीटी में बाकी बच्चा को जो लास्ट प्रोसेस है यूरिन फॉर्मेशन का, वो कहाँ कंप्लीट होगा? डीसीटी में होगा, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल में। यहाँ पे भी tubular secretion होगा, यानी यहाँ पर भी कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो ब्लड कैपिलरी से इसके डीसीटी के अंदर आ जाएंगी और कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो डीसीटी से ब्लड कैपिलरी में चली जाएंगी। तो दोनों प्रोसेस पैरेलली होते हैं और फाइनली जो बनेगा उसको क्या बोलेंगे? यूरिन बोलेंगे। और वो यूरिन यहाँ से कलेक्टिंग डक्ट से इकट्ठा होके जाके कहाँ पहुंच जाएगा? फाइनली रीनल पेल्विस वाले सेक्शन में। याद होगा आपको किडनी के अंदर रीनल पेल्विस में जाके इकट्ठा हो जाएगा और वहां से यूरेटर वाले पाइप के जरिए यूरिनरी ब्लैडर में जाके स्टोर हो जाएगा। This is the single nephron. कितने होते हैं? एक किडनी के अंदर अप्रॉक्सीमेट वन मिलियन Nephron होते हैं। एक किडनी में वन मिलियन, वन मिलियन दस लाख को बोलते हैं, आपको पता है। अच्छा, Nephron के बारे में एक और ख़ास बात कि Nephron की काउंटिंग कभी भी आपकी लाइफ टाइम, जैसे सपोज़ आपका बर्थ हुआ उसके बाद जैसे जैसे एज बढ़ेगी नेफ्रॉन्स की काउंटिंग इंक्रीज़ नहीं होती है, डिक्रीज़ ज़रूर हो सकती है। सपोज़ किडनी पे कोई चोट लग गई, कोई बीमारी हो गई किडनी की, कुछ भी हो गया, तो Nephron की जो काउंटिंग है वो डिक्रीज़ हो सकती है, बट आपके जन्म के बाद Nephron की काउंटिंग कभी भी पूरी लाइफ टाइम में इंक्रीज़ नहीं होती है। तो Nephron वाले सेल्स यानी किडनी के सेल्स ऑलमोस्ट कांस्टेंट होते हैं, एज के साथ साथ उल्टा डिक्रीज़ ही होते रहती है इनकी काउंटिंग। ठीक है जी, चलिए तो इतनी बात समझ में आ गई। डायग्राम बनाओगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मेरी बात मान लेना, हर एक बात आपको कवर कराई जाएगी, टेंशन ना लो। बट आपका काम है डायग्राम बना के प्रैक्टिस करना इस लेवल पे कि ये डायग्राम एग्जाम में भी बनाया जा सके कम टाइम के अंदर अंदर। This is the easiest one I can say, इससे आसान नहीं मिलेगा भाई। देखो चलो थ्योरी वाले सेक्शन को पढ़ लेते हैं। The basic unit of kidney is called nephron. MCQ बन सकता है, आपसे फिलअप पूछ सकते हैं। बेसिक यूनिट किडनी की या बेसिक यूनिट ऑफ फिल्ट्रेशन पूछ ले, क्या है? Nephron. Nephron मतलब किडनी सेल। न्यूरॉन भी दे सकता है एमसीक्यू में, न्यूरॉन पे टिक मत लगा देना, न्यूरॉन आपके ब्रेन के अंदर होते हैं। न्यूरॉन को पढ़ाऊंगा जब कंट्रोल कोऑर्डिनेशन पढ़ाऊंगा, मैं ब्रेन की स्ट्रक्चर पढ़ानी है मुझे। तो Nephron किडनी के सेल्स होते हैं, ठीक है। Each kidney contains 1 million highly coiled and very small structures called nephron. एक किडनी के अंदर आपको बता दिया मैंने एक मिलियन के आसपास Nephron होते हैं, ठीक है। एज के साथ साथ Nephron की काउंटिंग डिक्रीज हो सकती है, इंक्रीज इनकी काउंटिंग कभी नहीं होती है।
ऑल राइट, नेक्स्ट पॉइंट ये कहता है ईच Nephron, एक Nephron की अगर बात करें, has a cup shaped bag. Cup जैसी शेप का एक बैग होता है जिसको क्या बोलते हो, बोमेन्स कैप्सूल बोलते हो। उस चीज़ को बोलते हैं बोमेन कैप्सूल। याद है ना, इस तरह से तुम्हें नजर आया था, यूँ जो शेप में ऐसे बना हुआ था, ये जो स्ट्रक्चर है इसको बोमेन कैप्सूल बोलते हैं। ये स्ट्रक्चर बोमेन कैप्सूल कहलाती है। और इसके अंदर पूरा नेटवर्क होता है, आर्टरीज का गुच्छा होता है पूरा का पूरा, इसको क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलस बोलते हैं। तो Bowman capsule contains bundle of very thin blood capillaries called glomerulus. नाम प्रोनाउंसिएशन ध्यान रखना, ग्लोमेरुलस बोलते हैं। ओके, अब ग्लोमेरुलस में से जब ब्लड आएगा तो प्रेशर के साथ यहाँ पे बहुत सारा फिल्ट्रेशन होकर इकट्ठा कहाँ होगा, बोमेन कैप्सूल के अंदर इकट्ठा होगा। तो बोमेन कैप्सूल से वो कहाँ जाएगा, पीसीटी में एंटर करेगा। वो जो कॉइल ट्यूब थी ना पीछे, उसे पीसीटी बोलते हैं। The lower end of Bowman capsule is a like a tube which is called PCT. PCT stands for proximal convoluted. Convoluted मतलब वो टिल्टेड है, इस तरह से घूमी हुई है, यूँ यूँ जिगजैग होके आ रही थी, इसलिए कॉन्वोल्यूटेड बोलते हैं। तो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबल पीसीटी वाला सेक्शन था वो, ठीक है। पीसीटी के बाद ब्लड कहाँ जाएगा, लूप ऑफ हीनल के थ्रू डीसीटी में एंटर करेगा, वो जो फिल्ट्रेशन हुआ है हमारा। ब्लड कैपिलरीज भी देख लेना, साथ साथ में चल रही थी, पूरे एंटायर स्ट्रक्चर में ब्लड कैपिलरीज भी चल रही हैं। मतलब जब ये फाइनली डीसीटी से पास आउट होके चला गया, उसके बाद फाइनली ये ब्लड कैपिलरी में जब यहाँ से एग्जिट होके जाएगा ब्लड, हाँ वो बिल्कुल प्योर ब्लड होगा, क्योंकि सब कुछ छन चुका ना, जो एब्जॉर्ब होना था एब्जॉर्ब हो गया, जो सीक्रेट होना था सीक्रेट हो गया। तो यहाँ से जो ब्लड ऊपर जाएगा, यानी ये जो वाला हमारे पास ये वाला ब्लड होगा, ये बिल्कुल प्योर ब्लड होगा, यानी इस ब्लड के अंदर वेस्ट नहीं होगा, मेटाबॉलिक वेस्ट नहीं होगा, है ना। और इस ब्लड को फाइनली जो हमारी रीनल आर्टरी है, वेन कौन लेके जाएगा, रीनल वीन लेके जाएगी इस ब्लड को, कहाँ से, किडनी से निकाल के वापस कहाँ, हमारे हार्ट के अंदर। उस ब्लड में ऑक्सीजन नहीं होगी, ऑब्वियसली बात है, क्योंकि ऑक्सीजन को तो यूज़ कर चुके हैं ना किडनी के सेल्स अपने काम को कराने में, बट इसमें हार्मफुल मेटाबॉलिक वेस्ट नहीं थे, सारे वेस्ट एब्जॉर्ब हो गए हैं। तो अब ब्लड जो बचा, प्योर ब्लड क्यों बोल रहा हूँ, हार्मफुल मेटाबॉलिक वेस्ट ना होने की वजह से, तो ये ब्लड को रीनल वीन लेके जाएगी फाइनली कहाँ पे, हमारे, अ, हार्ट के पास। और बाकी कहानी हार्ट की आप ऑलरेडी जानते हो, आपको पढ़ा दिया था। वापस आते हैं, तो ये सेक्शन हम पढ़ चुके, ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। The last section of nephron is called DCT, distal convoluted tubule. Spellings बिल्कुल परफेक्ट है, तो ध्यान से इसको देख लेना। पीसीटी और डीसीटी को कौन कनेक्ट करता है? हीनल लूप या लूप ऑफ हीनल, जो बोलना चाहो उसे बोल सकते हो। यू शेप की जो स्ट्रक्चर होती है उसे बोलते हैं हीनल लूप या loop of Henle, whatever you want to call. The different part of nephron perform different operation, अलग अलग पार्ट अलग अलग चीज़ें परफॉर्म करते हैं। काफ़ी सारा फिल्ट्रेशन तो ग्लोमेरुलस जो हमारे पास ब्लड कैपिलरीज थी वहाँ पे हो गया था, ग्लोमेरुलस से छन के कहाँ पे आया था वो सब चीज़ें, वो बोमेन कैप्सूल में आई थी। बोमेन कैप्सूल से पास आउट होकर पीसीटी में गया था। पीसीटी में हमारे पास क्या हुआ, पीसीटी के अंदर हमारा Selective re-absorption भी हुआ। Selective re-absorption में जो सब्सटेंस है वो सब्सटेंस कहाँ से कहाँ पे एंटर करेंगे, अगर Selective re-absorption होगा तो वहाँ से वो सब्सटेंस पीसीटी से वापस ब्लड कैपिलरी में एंटर करेंगे तो बोलेंगे Selective re-absorption है। और ब्लड कैपिलरीज में से कुछ चीज़ें जो अभी फालतू की हैं वो वापस कहाँ आ जाएंगी, पीसीटी में आ जाएंगी, उसको बोलेंगे tubular secretion. वो चीज़ें भी और क्लियर होंगी, आने दो, टेंशन ना लो। तो इतनी बात हमें समझ में आ रही है और ये पैरेलली वर्क होता रहता है। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा आता है, स्ट्रक्चर पढ़ ली Nephron की, वो कहानी खत्म हो गई। अब यूरिन कैसे बनेगा बॉडी के अंदर, तो Formation of Urine हमारी नेक्स्ट हेडिंग होती है। ये डायग्राम नहीं बनाना है, इसकी अंडरस्टैंडिंग नेक्स्ट वाले डायग्राम में अच्छे से दे दूंगा, इसको बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है। स्टेप्स देख लो फिलहाल। ये तीन स्टेप्स हमारे पास होते हैं, कौन कौन से? पहला स्टेप यूरिन फॉर्मेशन में होता है Ultrafiltration, जो कि ग्लोमेरुलस में होगा, और उसका फिल्ट्रेट कहाँ पे आएगा, उसका फिल्ट्रेट होने के बाद इस बोमेन कैप्सूल के अंदर आके इकट्ठा होगा, उसको बोलेंगे Ultrafiltration. ठीक है, नेक्स्ट में होगा Selective re-absorption और tubular secretion. ये दोनों प्रोसेस पैरेलली होते हैं, ऐसा मत समझना, कई लोगों को डाउट होता है कि Selective re-absorption पीसीटी में होता है, ये डीसीटी में होता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये दोनों प्रोसेस पीसीटी में भी होते हैं, डीसीटी में भी होते हैं, बस फर्क इतना है कि जो पीसीटी है उसमें सबसे ज़्यादा ये Selective re-absorption होता है। तो ऐसा नहीं है कि पीसीटी और डीसीटी में एक एक चीज़ें होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। दोनों के दोनों प्रोसेस पीसीटी और डीसीटी दोनों में होते हैं, और डीसीटी के बाद फाइनली बोलते हैं कि यूरिन बन गया। ठीक है ना। चलो, तो ये डायग्राम की रिक्वायरमेंट नहीं है, स्टेप्स लिख लेना, ये सारी बातें। अब नेक्स्ट पे चलते हैं, हम लोग थोड़ा और डिटेल में एक डायग्राम देखते हैं, उससे चीज़ समझ में आएगी। अब देखो, वो जो पूरा Nephron था ना, ये जो येलोइश स्ट्रक्चर है, वो जो ब्लू स्ट्रक्चर वहाँ पे थी, उसको मैंने पूरा खोल दिया, पूरा लास्ट तक खोल दिया ना, सारा का लूप ऑफ हीनल विनल सब खोल दिया जितना भी था। तो मान लो कि ये इस तरह का Nephron बना, समझ में आ रही है ना बात। और सारी ब्लड कैपिलरीज मैंने खोल दी, एक बहुत ईजी स्ट्रक्चर दिखाने के लिए, ये बहुत अच्छा डायग्राम है और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए। अब देखो बहुत अच्छे से, यहाँ से ब्लड आया हमारे पास, जो इम्प्योर ब्लड था जिसमें मेटाबॉलिक वेस्ट था वो यहाँ पे आया एफरेंट आर्ट्रियोल के थ्रू, वो इसमें आया। यहाँ पे कैपिलरीज का बड़ा कॉम्प्लिकेटेड नेटवर्क होगा जिसको ग्लोमेरुलस बोलेंगे, है ना। और ये जो कैप्सूल है, बैग है सी शेप का इस तरह का, इस बैग को क्या बोलते हैं, बोमेन कैप्सूल बोलते हैं। अब यहाँ से ब्लड आया, ज़्यादा बड़ा हाँ, डायमीटर है, और एफ, जो हमारे पास इफरेंट एग्जिट वाली आर्ट्रियोल है, देखो कितना आसान है, जो एग्जिट होगी, एग्जिट होता है ना, एग्जिट वाली साइड पे आएगी इफरेंट, ई से एग्जिट, ई से इफरेंट, ठीक है। तो बाकी तो याद रख लोगे ना, तो ये याद रखना एग्जिट वाली साइड पे इफरेंट आर्ट्रियोल है, तो एंट्री वाली साइड पे एफरेंट हो जाएगी अपने आप ही। चलो खैर, तो यहाँ से ज़्यादा ब्लड आ रहा है, यहाँ से कम ब्लड पास होके जा पाएगा, तो यहाँ पे एक प्रेशर क्रिएट होगा, उस प्रेशर की वजह से काफ़ी सारा सब्सटेंस यहाँ पे फिल्टर होके छन के इस पोर्शन में इकट्ठा हो जाएगा। बात समझते हो ना, इतना बहुत कुछ फिल्टर हो जाता है, इतना कुछ फिल्टर हो जाएगा जिसकी ज़रूरत नहीं थी। तो ब्लड कहेगा वापस मांगेगा मुझे, मुझे वो चाहिए वापस दो, बहुत सारी चीज़ें फालतू चली गई तुम्हारे पास। तो ब्लड कैपिलरीज लगातार आगे भी चल रही हैं, आगे मूव ऑन हो रही हैं। यहाँ पे बहुत सारा फिल्ट्रेशन आ चुका, इसको ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं या नेफ्रिक फिल्ट्रेट भी बोलते हैं, जो यहाँ पे इकट्ठा हुआ। अब वो जो फिल्ट्रेशन था वो यहाँ पे पास आउट होके जाएगा।
डीसीटी भी है, पीसीटी भी है, सब इस सेक्शन में है, एवरीथिंग इज देयर। तो होगा क्या, एक एरो आपको इस जगह से नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है कि ब्लड में कुछ चीज़ें वापस चली गई है ना, ये तो बता रहा है। तो उसका मतलब क्या हुआ, tubular re-absorption, जिसे Selective re-absorption बोलते हो। तो Selective re-absorption हमेशा आपके Nephron से ब्लड कैपिलरी की तरफ होगा। ये पीसीटी वाला सेक्शन हो सकता है, हो सकता है आगे वाला डीसीटी वाला सेक्शन हो, सब में होगा ना काम ही तो पैरेलली। तो ये जो सेक्शन है इसमें सब कुछ मिक्स है, पीसीटी भी है, डीसीटी भी है, लूप ऑफ हीनल भी है। तो अगर सब्सटेंस हमारा हमारे इस Nephron वाले सेक्शन से ब्लड कैपिलरीज के अंदर आता है तो इसका मतलब ब्लड ने कुछ चीज़ वापस मांग ली Nephron से, तो इसका मतलब Selective re-absorption हुआ। अच्छा, इसके बाद क्या हुआ, जो चीज़ें ब्लड को लगी आगे जाके कि हाँ ये चीज़ें तो फालतू हैं, ये मेरे काम की नहीं, ये इसको वापस दे दो, ये बाहर यूरिन बना के निकाल देगा। तो ब्लड से वो चीज़ वापस चली गई इस पर्टिकुलर हमारे ट्यूब के अंदर, यानी हमारी Nephron के अंदर। तो जो चीज़ें ब्लड कैपिलरी से गई उसको बोलते हैं tubular secretion. तो ये क्लैरिटी माइंड में भैया होगी तो बात बनेगी कि आपको पता होना चाहिए कि Selective re-absorption कहाँ से कहाँ हो रहा है और tubular secretion कहाँ से कहाँ पे हो रहा है। तो Selective re-absorption में ब्लड कैपिलरी ने कुछ चीज़ रीअब्जॉर्ब कर ली और tubular secretion में ब्लड कैपिलरी ने जो फालतू का वेस्ट था, जो फाइनली उसको बाहर करना ही करना था, वो उसको वापस दे दिया। ये जो प्रोसेस होंगे इस तरह से सब्सटेंस के इधर से इधर आने के, तो ये substance active and passive transport के जो प्रोसेस हुआ करते थे ना नाइन्थ क्लास में, उनके जरिए होते हैं, हमें उनसे कोई मतलब नहीं है। तो ये डायग्राम आपको बनाना भी नहीं है, समझने के लिए ये डायग्राम सबसे बेस्ट है, पूरी अंडरस्टैंडिंग क्लैरिटी के साथ आपको समझा देगा, आपके बुक में नहीं मिलेगा, आपको ऐसे डायग्राम नहीं अवेलेबल है वहाँ पे। तो मैंने आपको ये क्लैरिटी के साथ बता दिया है। अब हम चलते हैं अपने प्रोसेस पे, एक एक करके पढ़ते हैं तीनों के तीनों कि Ultrafiltration में क्या होगा, Selective re-absorption में क्या होगा और tubular secretion में क्या होगा। कहानी पूरी समझा दी है। एट लास्ट में यूरिन बन जाएगा और वो फाइनली कलेक्टिंग डक्ट के जरिए पास आउट होता हुआ रीनल पेल्विस में इकट्ठा हो जाएगा, वहाँ से यूरेटर के जरिए यूरेथ्रा, यूरिनरी ब्लैडर में चला जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अब बात आती है फाइनली स्टार्टिंग स्टेप पे Ultrafiltration. भाई तीन स्टेप बताए थे, कहानी पूरी की पूरी बता दी, तो अब Ultrafiltration से स्टोरी शुरू करते हैं। देखो कितना अच्छा डायग्राम बना, उसको बना लेना है, अच्छा सा है। यहाँ पे बोमेन कैप्सूल है हमारे पास, ये इसके अंदर ही नेटवर्क है हमारा ब्लड कैपिलरीज का, जिसको ग्लोमेरुलस बोलते हैं। ये हमारी कौन सी आर्ट्रियोल है भाई, एग्जिट पे तो इफरेंट होती है, तो ये तो याद हो जाएगी अब तो, इफरेंट आर्ट्रियोल, एग्जिट है तो इफरेंट होगी, this is called efferent arteriole. Arteriole मतलब इस सब पार्ट ऑफ आर्टरी, तो इफरेंट आर्ट्रियोल। एंट्री से, एंट्री से पे कौन सी होगी, एफरेंट, तो एक तो याद कर ही लोगे एफरेंट आर्ट्रियोल, ठीक है ना। तो एफरेंट आर्ट्रियोल, तो थोड़ी स्पेलिंग देख लेना इसको। यहाँ से ब्लड आया, अब इसके अंदर ब्लड पहुंचेगा, बाहर निकलने का रास्ता बारीक सा है क्योंकि डायमीटर कम है, तो प्रेशर की वजह से बहुत कुछ यहाँ फिल्टर होके निकल जाएगा, इतना कुछ निकल जाएगा जिसको वापस रीअब्जॉर्ब भी कराना पड़ जाएगा। जो यहाँ पे निकलेगा उस चीज़ को ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट भी बोलते हैं, उसको अल्ट्रा फिल्ट्रेट भी बोलते हैं, उसको नेफ्रिक फिल्ट्रेट भी बोलते हैं, कई सारे नाम हैं। इसी चीज़ को क्या बोलते हैं, इसी चीज़ को हम लोग बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। ठीक है बच्चों, तो सारे नाम ये इस तरह से लिखोगे ना तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी अच्छे से, तो ये बना लेना। तो Ultrafiltration में क्या हो रहा है, this process involves the filtration of solute and fluids from the blood, like glucose है, अमीनो एसिड्स हैं, वाटर है, बहुत सारे आयन हैं, सोडियम पोटेशियम, सब रिस जाएंगे, सब लीक होके यहाँ पहुँच जाएंगे क्योंकि प्रेशर बहुत हाई है इस जगह पे। The glomerulus filter the blood passing through it due to the high pressure inside it. समझ में आई ना बात? देखो हाई प्रेशर की बात लॉजिक क्लियर हो गया भाई, ज़्यादा लोग एंटर कर रहे हैं, कम एग्जिट करेंगे तो प्रेशर ज़्यादा होगा ना, भीड़ ज़्यादा होगी यहाँ पे, तो ऑब्वियस सी बात है जब धक्का मुक्की होगी तो लोग गिरेंगे भी, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें प्रेशर की वजह से गिर के नीचे रिस जाती हैं इस सेक्शन में बोमेन कैप्सूल के अंदर। ऑल राइट, जो फ्लूइड बनेगा, जो रिसा हुआ फ्लूइड बनेगा, इसको क्या बोलते हैं? तीनों में से कोई भी नाम। यहाँ ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट लिखा हुआ है, आपकी मर्जी, आप तीनों में से कुछ भी बोल सकते हो। तो Ultrafiltration समझ में आया, ये सेक्शन तो हमारा इधर के हिस्से में हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी यहाँ पे। अब नेक्स्ट में हम पढ़ते हैं Selective re-absorption और tubular secretion के बारे में। अगला स्टेप हमारा हुआ अब Selective re-absorption. अच्छा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में क्या क्या लीक होके आ गया? ग्लूकोज आ गया। ओ, ग्लूकोज तो बहुत इंपॉर्टेंट था, इसको तो ब्लड वापस मांग लेगा, याद रखना। ग्लूकोज कभी भी आपके यूरिन में फ्लो होके नहीं आएगा अनटिल एंड अनलेस आपको डायबिटीज़ नहीं है, या समटाइम्स प्रेगनेंसी के टाइम पर भी फीमेल्स में ग्लूकोज यूरिन में पास आउट हो जाता है, उसमें कोई इश्यू नहीं है, वो बाद में प्रेगनेंसी के बाद ठीक हो जाता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती। बट अगर इसको डायबिटीज़ होती है तो डायबिटिक पेशेंट के यूरिन में ग्लूकोज के ट्रेसेस पाए जाते हैं, इसलिए डायबिटीज़ की कंफर्मेशन के लिए डॉक्टर ब्लड टेस्ट भी करवाएगा, यूरिन टेस्ट भी करवाएगा, तो बहुत सारी बातें पता लगेंगी कि अगर आपकी, अ, यूरिन में ग्लूकोज है तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं यूरिन में ग्लूकोज आए, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपको डायबिटीज़ ही हो, there is a high chances कि हाँ आपको डायबिटीज़ हैं, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पर भी यूरिन में ग्लूकोज प्रेजेंट हो सकता है। चलिए, ग्लूकोज है, अमीनो एसिड्स हैं, अमीनो एसिड कब बनते हैं? प्रोटीन के टूटने से बनते हैं ना अमीनो एसिड, और ये अमीनो एसिड अमोनिया में कन्वर्ट हो जाते हैं, आपको याद होगा। अमोनिया बहुत टॉक्सिक होती है, बताया था, बहुत जहरीली अमोनिया। तो, तो हमारा लिवर क्या करता है, लिवर बहुत इंटेलिजेंट है, लिवर क्या करेगा, ये उसे पता है अमोनिया तो इंसान के लिए बहुत ख़राब है, लिवर उस अमोनिया को यूरिया और यूरिक एसिड में कन्वर्ट करके किडनी को भेज देता है, क्या अब इसको तो किडनी संभाल लेगी। तो ये कहानी अमीनो एसिड वाली होती है। खैर, बहुत सारे आयन, सोडियम पोटेशियम के आयन होते हैं ना, तभी तो बोलते हैं नमक कम खाना चाहिए, क्योंकि नमक बहुत ज़्यादा खाओगे तो N A plus ion, K plus ion आपकी बॉडी में बहुत बढ़ जाएंगे, और ये आयन अगर ज़रूरत से ज़्यादा हो जाएंगे तो किडनी का काम बढ़ जाएगा ज़बरदस्ती, और किडनी का काम बढ़ेगा तो प्रॉब्लम अल्टीमेटली तुम्हें ही होगी। इसलिए सॉल्ट का इंटेक आपका होना चाहिए, बट कम होना चाहिए, हर चीज़ में नमक कम ही रखना चाहिए हमेशा, नहीं तो किडनियों पर प्रेशर पड़ता है और अल्टीमेटली किडनी फेलियर जैसी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। खैर, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में बहुत कुछ आ गया निकल के, अब सब कुछ वाप-, आ, यूरिन में थोड़ी ना पास करवाओगे सारा कुछ, बहुत कुछ वापस मांगना पड़ेगा हमें। These substances are reabsorbed by PCT. ये सब्सटेंस रीअब्जॉर्ब होंगे पीसीटी में, और मेरी बात याद रखना, पीसीटी में सबसे ज़्यादा Selective re-absorption होता है पूरे एंटायर Nephron में, पीसीटी में सबसे ज़्यादा होता है ये Selective re-absorption. ये क्वेश्चन नीट तक में पूछा गया है एक बार।
चलो, the major part of water is also reabsorb by the osmosis. Water का भी बहुत सारा पार्ट एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। भाई जितना वाटर एक्स्ट्रा है बॉडी में उसी को तो यूरिन में बाहर निकालोगे ना, सारा वाटर अगर तुमने बॉडी से बाहर निकाल दो तो इंसान वैसे ही मर जाएगा। तो इसलिए जो वाटर एक्स्ट्रा है उसको बाहर करेंगे, बाकी वापस एब्जॉर्ब कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से Selective re-absorption वाला काम चल रहा होगा, पीसीटी में भी चलेगा और यही काम डीसीटी के अंदर भी चलेगा, दोनों में पैरेलली चल रहेगा। चलिए अब फाइनली लूप ऑफ हीनल पे पास आउट होते होते कहाँ पे आएंगे, डीसीटी पे आएंगे। लूप ऑफ हीनल की चर्चा यहाँ पे इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि लूप ऑफ हीनल के अंदर ये रीअब्जॉर्प्शन और tubular secretion वाले काम बहुत ही रेयर होते हैं, तो इसलिए लूप ऑफ हीनल का कोई स्टेप यहाँ पे नहीं आएगा। थर्ड स्टेप क्या है final, tubular secretion. Tubular secretion के अंदर क्या होगा कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो हमारे ब्लड में अभी भी प्रेजेंट है, जो ब्लड क्या चाह रहा है उसको बाहर करना कि भैया ये मेरे काम की नहीं है, इसे ले जाओ। भाई समझ रहे हो ना बात कि ये मेरे पास Nephron की, ये मेरे पास ट्यूब आ रही है, Nephron की ट्यूब है, नीचे की साइड सपोज करो कि मेरे पास ये मेरी ब्लड कैपिलरी है, बारीक सी बना देता हूँ। तो अगर कोई चीज़ मेरे Nephron से, यहाँ से Nephron वाली साइड से, भाई ये सेक्शन हो सकता है पीसीटी वाला सेक्शन हो, हो सकता है डीसीटी वाला सेक्शन हो, तो Nephron से कोई चीज़ अगर ब्लड कैपिलरीज के अंदर आ रही है, ब्लड कैपिलरीज उसको एब्जॉर्ब कर रही हैं, तो इस चीज़ को क्या बोलोगे, इस चीज़ को बोलते हो re-absorption, selective re-absorption, selective product को रीअब्जॉर्ब करा लिया जाएगा। और इसके अलावा अगर ब्लड कैपिलरी से कुछ चीज़ें वापस इस ट्यूब के अंदर जा रही हैं तो उसको क्या बोलोगे, सिक्रेशन बोलोगे, tubular secretion, यानी वो अभी ये सारा वेस्ट है जो ब्लड चाह रहा है वापस चला जाए इसके अंदर। तो इसी की मैं बात कर रहा हूँ tubular secretion की। तो as the urine passes through DCT, जो कुछ आयंस होते हैं, sodium ion, potassium ion, ammonium ion, carbonate ion, bicarbonate ion, बहुत कुछ होता है। ये सारे के सारे आयन मेडिसिन अगर ले रहे हो, बहुत ज़्यादा दवाइयाँ अपने खा रहे हो, तो दवाइयों के जितना भी वेस्ट, मेटाबॉलिक वेस्ट बनेगा वो सारा का सारा ब्लड कहाँ डाल देगा, आपके डीसीटी वाले सेक्शन में, यानी एंड में आपके Nephron में डाल देगा कि ये भी ले जाओ सबको बाहर। अब क्या होगा फाइनली, वहां से डीसीटी से जो बनेगा सेक्शन, जो बनेगा वो क्या होगा, वो यूरिन होगा। डीसीटी से जो बाहर निकलेगा वो यूरिन होगा और वो फाइनली पाइप के अंदर इकट्ठा हो जाएगा। इसको क्या बोलोगे, कलेक्टिंग डक्ट बोलते हो आप। बात समझ में आ रही है ना, तो उसको बोलते हैं कलेक्टिंग डक्ट। तो कलेक्टिंग डक्ट में क्या हो जाएगा, यूरिन इकट्ठा हो जाएगा। उस यूरिन में क्या होता है, आपको बताया था, यूरिया होता है, यूरिक एसिड होता है और येलो कलर का एक पिगमेंट होता है यूरोक्रोम, है ना याद, यूरोक्रोम होता है। अगर मेडिकेशन ज़्यादा हो ले रहे हो, मेडिसिन ज़्यादा ले रहे हो, या कोई बीमारी है, कोई बॉडी में सर्दी जुकाम बुखार है, तो यूरोक्रोम का अमाउंट बढ़ जाता है बॉडी के अंदर। यूरोक्रोम वाला पिगमेंट कहीं ना कहीं हीमोग्लोबिन के टूटने से बनता है। मैं उस कहानी पे नहीं जा रहा हूँ। हीमोग्लोबिन के मल्टीपल पार्ट्स होते हैं बहुत सारे, एट लास्ट में उससे यूरोक्रोम बनता है। और ये यूरोक्रोम अगर हमारे, अ, यूरिन में ज़्यादा अमाउंट में है तो सीधी सी बात है, या तो बॉडी में कुछ बीमारी है थोड़ी बहुत, चाहे वो टेम्परेरी हो चाहे वो परमानेंट हो, या फिर बंदा दवाइयाँ बहुत ले रहा है, ठीक है। तो ये कॉमन सी चीज़ हो गई। तो इतनी बात समझ में आई। तो यहाँ तक Nephron के स्ट्रक्चर और यूरिन फॉर्मेशन के तीन स्टेप, यूरिन फॉर्मेशन यहाँ तक खत्म होगा, tubular secretion तक हमारे। अब एक बहुत सुंदर सा डायग्राम देख लो आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, अगेन बनाना तो है नहीं।
किडनी के अंदर से एक Nephron को जूम करके निकाल दिया, पूरी कहानी। This is the exact diagram, एक मेडिकल बुक से डायग्राम लिया गया है। अब देख लो हो क्या रहा है यहाँ पे एग्जैक्टली, ये बेस्ट डायग्राम है, बनाना नहीं है, बनाने वाला तो पहले हो चुका। यहाँ पे ब्लड कैपिलरी दिखानी रखी है ना, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा आपको। तो यहाँ पे क्या हुआ, ब्लड एंटर करेगा एक साइड से, तो हमारे एंट्री वाली जो साइड है उसको एफरेंट आर्ट्रियोल बोलेंगे, एग्जिट वाली साइड को इफरेंट आर्ट्रियोल बोलेंगे, ठीक है। तो ब्लड यहाँ पे आया भी फिलहाल कोई इशू नहीं है, ब्लड यहाँ पे आ रहा है, आ रहा है। अब यहाँ पे जब ब्लड आया तो इस जगह पे जो बोमेन कैप्सूल वाला एरिया है वहाँ पे मैक्सिमम फिल्ट्रेशन हो चुका, बहुत सारी चीज़ें फिल्टर होकर यहाँ पे आ गई। बट उस फिल्ट्रेशन वाले पार्ट में, उस नेफ्रिक फिल्ट्रेट में, उस ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट में बहुत सारी चीज़ें लाइक ग्लूकोज है, अमीनो एसिड है, वाटर है, बहुत कुछ ऐसा जो फालतू आ गया, उसको वापस मांगना पड़ेगा। अब जब वो फिल्ट्रेट पास होके इस कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब पे जाएगा, ये जो ट्यूब है, ये सेक्शन जहाँ पे मैं पेंसिल चला रहा हूँ, ये आपको हाईलाइटर दिख रहा है फिलहाल, तो ये सेक्शन पीसीटी कहलाता है। अब इस पीसीटी से कुछ एरो ऊपर की तरफ दिखाई दे रहे हैं, यानी पीसीटी से कुछ चीज़ें बाहर जा रही हैं। कहाँ जा रही होंगी? आपकी ब्लड कैपिलरीज पे जा रही होंगी। तो ये सारी चीज़ें ब्लड ने वापस मांग ली। क्या क्या वापस मांग लिया? Potassium ion, nutrients, water, sodium chloride, bicarbonate ion, ये सारे के सारे ब्लड में रीअब्जॉर्ब हो गए। ब्लड कैपिलरी से कुछ चीज़ें निकल के इसमें भी आ रही हैं, देखो नीचे से एरो दिखाई दे रहे हैं, तो नीचे भी ब्लड कैपिलरी होंगी, तो यहाँ से निकल के आ रहे हैं। तो ब्लड कैपिलरी से जब ये इस पीसीटी में एंटर करेगा, इसको बोलेंगे सिक्रेशन, tubular secretion. तो हाइड्रोजन आयन है, अमोनिया है, तो ये इसमें एंटर कर जाएंगे। तो दोनों काम पैरेलली हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं? ये ऊपर वाली साइड पे दिखा रखा है Selective re-absorption, क्योंकि ऊपर ब्लड कैपिलरी होगी, तो यहाँ से ब्लड कैपिलरी में एंटर करे तो क्या हुआ? Selective re-absorption. और ब्लड कैपिलरी से कहाँ एंटर करे? इस पीसीटी में एंटर करे तो क्या हुआ? Tubular secretion. कहानी समझ में आ रही है ना? ये Selective re-absorption, tubular secretion पांच बार, पांच बार बता चुका हूँ, अब तो समझ में आ गया होगा। यहाँ से पास आउट होकर ये सेक्शन यहाँ पे गया लूप ऑफ हिनल, देखो दिखाई दे रहा है ना, लूप ऑफ हिनल में देखो डायमीटर की देखो ध्यान से, यहाँ तक के बाद ये डायमीटर बारीक हो गया, पतला सा हो गया, और उसके बाद जब असेंडिंग ऑर्डर में गए तो फिर एकदम थिक हो गया। तो यहाँ पे थिकनेस ज़्यादा होती है, इस वाले में ऐसी थिकनेस यहाँ पे नहीं होती, तो थोड़ा थिकनेस का डिफरेंस होता है। यहाँ पे भी थोड़ा सा सिक्रेशन और एब्जॉर्प्शन वाटर का, सोडियम क्लोराइड का हो रहा है, तो उसके बारे में हमें चर्चा करने की जरूरत नहीं है, इसको छोड़ो। तो यहाँ से पास आउट होते होते सारा फिल्ट्रेशन कहाँ गया? यहाँ पे आया। अब एक और कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब है, इसको क्या बोला? डीसीटी बोला। यहाँ भी दोनों काम हो रहे हैं भाई। इस डीसीटी से कुछ चीज़ें निकल के जा रही हैं बाहर, कहाँ जा रही होंगी? ब्लड में एंटर कर रही होंगी, यानी ब्लड मांग रहा है उनको, यानी Selective re-absorption. किसका हो रहा है? बाइकार्बोनेट आयन का, वाटर का, सोडियम क्लोराइड का। तो कुछ सॉल्ट, कुछ बाइकार्बोनेट आयन, कुछ वाटर की जिसको ब्लड को ज़रूरत है वो उसने एब्जॉर्ब कर ली, और अभी भी जो ब्लड के अंदर जो फालतू की चीज़ें थी उसने वापस लौटा दी, लाइक हाइड्रोजन आयन वापस लौटा दिए, इसके अलावा पोटेशियम आयन जो एक्स्ट्रा ब्लड को लगे कि अभी भी ये फालतू हैं ये लौटा दिए। और फाइनली यहाँ से जो बन के जाएगा, एंट्री करेगा, उसको मैं यूरिन बोलूँगा। और ये मेरी क्या है? कलेक्टिंग डक्ट है। ये इस कलेक्टिंग डक्ट का कनेक्शन और भी बहुत सारे Nephron से होगा। भाई हमारा Nephron तो यहाँ से शुरू हुआ और यहाँ पे ख़त्म हो गया। इसी तरह से यहाँ पे कोई Nephron होगा, यहाँ कोई अटैच होगा, ऊपर अटैच होगा, इधर होगा, इधर होगा, ऐसे बहुत सारे Nephron एक डक्ट से अटैच होते हैं। और ये Nephron से जब एक डक्ट से अटैच होंगे तो एक डक्ट इस यूरिन को कहाँ लेके जाएगी, तो ये डक्ट इस यूरिन को ले जाके फाइनली रीनल पेल्विस में छोड़ देगी और रीनल पेल्विस से वो यूरिनरी जो हमारी यूरेटर्स थे, पाइप थे, यूरेटर वाले पाइप से पास आउट होते हुए यूरिनरी ब्लैडर के अंदर पहुंच जाएगा। तो होप कि ये डायग्राम समझ में आया होगा। वीडियो को स्टॉप करके आराम से इस डायग्राम को देख लेना, आपके पास पीडीएफ भी अवेलेबल रहेगी तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है भाई, चलो अब बात आती है Composition of Urine की। यूरिन के अंदर होता क्या क्या है, जो बॉडी से यूरिन बाहर करते हैं उस यूरिन के अंदर होता क्या क्या है हमारे पास। तो हमारे पास 96% तो उस यूरिन के अंदर होता है वाटर। ध्यान रखना, आप जो यूरिन एक्सक्रीट करते हो बॉडी से उसमें 96% के आसपास तो वाटर ही होता है, है ना, 95 टू 96%। और इसके अलावा जो 4% हिस्सा होता है उसमें ये सारी चीज़ें मिक्स होती हैं, सोडियम क्लोराइड हो गया, पोटेशियम क्लोराइड हो गया, यूरिया है, यूरिक एसिड है, अमोनियम फॉस्फेट है, क्रेटिनिन है, ये सारी की सारी चीज़ें, ये ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है अलग अलग, तो ये सारी चीज़ें 4% के आसपास हमारे यूरिन में प्रेजेंट होती हैं। कौन सा अमाउंट थोड़ा कब ज़्यादा होगा डिपेंड करेगा किस तरह की डाइट आप ले रहे हो, है ना, खाना आपका किस तरह का है, खान पान, तो थोड़ा बहुत उसके अकॉर्डिंग वेरिएशन यहाँ पे हो जाता है। तो यूरिन का कंपोजिशन होप आपको समझ में आ गया होगा भाई। ठीक है भाई, चलो नेक्स्ट में अब देखो एक बात यहाँ पे लिखी हुई है, pH of urine is 6। pH scale के बारे में केमिस्ट्री का जब चैप्टर नंबर 2 आएगा ना, एसिड बेस वाला, वहाँ पढ़ाऊंगा अच्छे से। पीएच स्केल थोड़ा सा इतना समझ लो कि हमारे पास एक पैरामीटर होता है, एक तरह के स्केल मेजरमेंट सिस्टम होता है जहाँ से ये पता लगाते हैं कि कोई चीज़ एसिडिक कितनी है, बेसिक कितनी है। ये 0 से स्टार्ट होती है, 14 तक होती है, बीच में नंबर होता है एक 7 न्यूट्रलाइजेशन वाला। अब जो भी चीज़ 7 से कम कम है, 0 से 7 के हिस्से में है, वो होती है एसिडिक, 7 पे होती है न्यूट्रल, और 7 से ऊपर वाले पे क्या होती है, वो बेसिक होती है। तो जो हमारे यूरिन का पीएच पाया जाता है स्टैंडर्ड वैल्यू, वो 6 होती है, यानी स्लाइटली एसिडिक होता है हमारा यूरिन। बट इसकी value human to human vary करेगी 4 से 8 के बीच में, है ना। कुछ लोगों का 7 पीएच भी होता है, 7.2, 7.5, डिपेंड करता है किस तरह का खाना खाया जा रहा है, किस तरह की एक्सरसाइज कर रहे हो, किस तरह की डाइट है, किस तरह की आप मेडिसिन ले रहे हो, बहुत सारे फैक्टर में ये पीएच 4 से 8 तक वेरी करता है। अदरवाइज नॉर्मली 6 के आसपास ये होता है। तो इतनी बात पता होनी चाहिए। तो पीएच एक ऐसी स्केल है, स्केल ऐसा नहीं मार्केट में नहीं मिलती है, ये कॉन्सेप्चुअल स्केल है, कॉन्सेप्ट है ये, है ना। तो पीएच एक ऐसी स्केल है जिसकी हेल्प से हम लोग पता कर सकते हैं कि जो दिया गया सब्सटेंस है वो दिया गया सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है, और एसिडिक बेसिक है तो कितना एसिडिक है और कितना बेसिक है, ठीक है ना। तो ये बहुत छो-, छोटी सी सिंपल सी बात है जो मैंने आपको यूरिन के बारे में बता दी है यहाँ पे, ठीक है बच्चों। अब नेक्स्ट में बात आती है Osmoregulation. अब ये क्या होता है, आपको एक कॉमन सी बात यहाँ पे बता दूं कि जो हमारी किडनी है ना, किसी को ये लगता है कि किडनी का सिर्फ एक काम होता है यूरिन फॉर्मेशन का, तो बहुत गलत सोच रहे हो। किडनी यूरिन फॉर्मेशन के अलावा बहुत सारे काम करती है। यूरिन फॉर्मेशन तो करेगी करेगी किडनी, इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रोसेस है जिसको बोलते हैं Osmoregulation. Osmoregulation का काम भी किडनी करती है।
Osmoregulation का मतलब क्या होता है? सॉल्ट और वाटर का बैलेंस बना के रखना बॉडी में। बॉडी में सॉल्ट ज़्यादा ना हो जाए, बॉडी में वाटर ज़्यादा ना हो जाए, ये दोनों ही हार्मफुल होते हैं। तो Osmoregulation एक सिंपल सा प्रोसेस है। This is the process of maintaining the right amount of water salt and their proper ionic balance. पानी और सॉल्ट का प्रॉपर आयनिक बैलेंस बॉडी में बना के रखना Osmoregulation कहलाता है और ये प्रोसेस किडनी करती है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान रखिएगा। तो यूरिन फॉर्मेशन का काम ये करेगी, इसके अलावा Osmoregulation भी करती है, ये समझ में आ गया। और क्या करती है, इसके अलावा हार्मोन भी तो बनाती है किडनी, याद करो हार्मोन बनाती है, एरिथ्रोपोइटिन वाला हार्मोन था, याद है ना, एरिथ्रोपोइटिन वाला हार्मोन था, जो हार्मोन अगर किडनी से रिलीज होता था और तब आरबीसी के प्रोडक्शन में हेल्प मिलती थी, बोन मैरो को सिग्नल जाया करता था कि बॉडी में आरबीसी कम है, आप आरबीसी बनाइए। एरिथ्रोपोइटिन के बारे में आपको बताया था, तो ये हार्मोन किडनी के अंदर ही तो बनता है। इसके अलावा रेनिन नाम का एक हार्मोन बनता है किडनी से, तो ये रेनिन नाम का जो हार्मोन होता है ये आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, हाइपरटेंशन जैसी सिचुएशन को कंट्रोल करता है। तो किडनी बहुत, इसके अलावा भी और बहुत सारे वर्क होते हैं, उस पर नहीं जा रहा हूँ। तो ये तीन कॉमन से वर्क हैं, यूरिन फॉर्मेशन भी करेगी, Osmoregulation भी करेगी, इसके अलावा हार्मोन के प्रोडक्शन में भी किडनी हेल्प करती है। दो हार्मोन तो खुद ही बना रही है, एरिथ्रोपोइटिन और रेनिन नाम के। ये आरबीसी प्रोडक्शन को बढ़ाएगा जब जरूरत होगी, और ये क्या करेगा, आपके बीपी को मेंटेन करके रखने की कोशिश करेगा। तो Osmoregulation पढ़ लेना इंपॉर्टेंट है, ये एक्स्ट्रा बातें भी आपको समझ में आ जानी चाहिए अब, ठीक है भाई। चलो अब कुछ फाइनली नॉलेज अड्डा वाले पॉइंट चलेंगे। ये एक्स्ट्रा आपकी नॉलेज के लिए कुछ चीज़ें पॉइंट हैं, इसमें से फर्स्ट वाला पॉइंट में आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, आपके बोर्ड में भी पूछा जा सकता है, तो इसलिए इसको ध्यान रखना बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। फर्स्ट वाला पॉइंट क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, ह्यूमन किडनीज जो है 180 लीटर के आसपास फिल्ट्रेशन करती हैं डेली बेसिस पे। आपको बताई थी बात पहले भी, याद हो आपको कि आपकी जो खून की एक बूंद है लगभग 500 बार आपके, अ, किडनी से पास आउट होकर जा चुकी होती है एक दिन के अंदर। तो 180 लीटर के आसपास फिल्ट्रेशन करती है दोनों किडनियाँ मिला के एक दिन के अंदर, जबकि बॉडी से जो यूरिन निकालते हो बाहर वो सिर्फ 1 से 1.5 लीटर होता है, बाकी डिपेंड करेगा पानी कितना पी रहे हो। जितना ज़्यादा पानी पियोगे उतना ज़्यादा यूरिन आएगा, क्योंकि एक्स्ट्रा वाटर को बॉडी से बाहर निकाल देगी ऑब्वियसली बात है किडनी। तो 1 से 1.5 लीटर के आसपास होता है। बाकी कहाँ गया, बाकी सारा का सारा रीअब्जॉर्ब हो जाता है। अभी आपने पढ़ा है ना पीसीटी और डीसीटी में कितना कुछ रीअब्जॉर्ब हो गया, और वो रीअब्जॉर्प्शन सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है, वो पीसीटी के अंदर होता है। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो फिल्ट्रेशन तो हुआ था हर एक ग्लोमेरुलर सेक्शन में फिल्ट्रेशन होकर बोमेन कैप्सूल में चीज़ें गई होंगी, तो 180 लीटर के आसपास फिल्ट्रेशन हो रहा है, सारे Nephron मिला के फिल्ट्रेशन कर रहे हैं। बट फाइनली जो यूरिन बनेगा एट लास्ट में डीसीटी से पास आउट होने के बाद हर एक Nephron से थोड़ा थोड़ा यूरिन बनेगा, तो 1 मिलियन Nephron एक किडनी के और लगभग 1 मिलियन Nephron दूसरी किडनी के, तो वो मिलके जितना यूरिन बनाएंगे वो यूरिन 1 से 1.5 लीटर के आसपास होता है। ठीक है भाई, इतनी बात समझ में आ गई। तो ये बाकी का पार्ट जो है वो रीअब्जॉर्ब हो जाएगा। इसलिए एक क्वेश्चन पूछते हैं कि भाई किडनी ने 180 लीटर के आसपास फिल्ट्रेशन करा, जबकि बॉडी से यूरिन 1 टू 1.5 लीटर निकलता, तो बाकी पार्ट कहाँ गया? तो बाकी पार्ट बॉडी में रीअब्जॉर्ब हो गया, वापस वो ब्लड के अंदर चला गया, उसकी बॉडी को ज़रूरत थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट में यूरिनरी ब्लैडर के बारे में कुछ खास बातें जान लीजिए। यूरिनरी ब्लैडर वो आपका बैग होता है, टेम्पररी स्टोरेज बैग होता है, जहाँ पे जाके आपका यूरिन स्टोर होता है। भाई जो दो यूरेटर वाले पाइप हैं, उन दो यूरेटर वाले पाइप से जब यूरिन इकट्ठा होके आएगा तो जिस बैग के अंदर वो यूरिन इकट्ठा होके आएगा उस बैग को क्या बोलते हो, उसको आप यूरिनरी ब्लैडर बोलते हो कि ये हमारा यूरिनरी ब्लैडर है, है ना। ये मसल्स का बना हुआ होता है, इसमें बहुत सारे स्पिंचर सेक्शन होते हैं जिसकी वजह से आपको अर्ज आती है कि हाँ हमें यूरिन के लिए अब जाना है, यूरिन सीक्रेट करना है हम लोगों को। तो यूरिनरी ब्लैडर की जो कैपेसिटी होती है 700 से 800 एम एल के आसपास वो यूरिन स्टोर कर सकता है। डिपेंड करेगा मेल और फीमेल पर्सन में, क्योंकि आप देखोगे अभी आगे कि जो यूरिनरी ब्लैडर का साइज़ होता है वो फीमेल और मेल में अलग अलग होता है। फिलहाल 700 से 800 लीटर के आसपास कैपेसिटी हो गई यूरिनरी ब्लैडर की यूरिन को कलेक्ट करने की। और जब लगभग उस यूरिनरी ब्लैडर के अंदर 250 एम एल के आसपास, 250 एम एल के आसपास यूरिन इकट्ठा हो जाता है, then the urge of urination starts, तब आपको लगता है कि आपको टॉयलेट जाना है। तो 250 एम एल के आसपास जैसे इकट्ठा होगा तब धीरे धीरे ब्रेन से सिग्नल प्रोड्यूस होने लगते हैं कि आपको यूरिनेशन के लिए जाना चाहिए। अब उसमें ऐसा नहीं है कि एकदम यूरिनेशन हो जाएगा, आप कुछ इस टाइम तक यूरिन को कंट्रोल करके रख सकते हो। इस तरह की कैपेसिटी मसल्स में होती है हमारी यूरिनरी ब्लैडर के कि हम एक लॉन्ग टाइम तक, आधा घंटे एक घंटे तक अपने यूरिन को कंट्रोल करके रख सकते हैं। उसके बाद आपको यूरिनेशन के लिए जाना ही पड़ेगा जब ये बैग पूरी तरह से फुल हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात हमारी बहुत बेसिक सी हो गई। अब यूरिनरी ब्लैडर के साइज़ की बात करते हैं तो जो यूरिनरी ब्लैडर का साइज़ होता है वो फीमेल्स में थोड़ा छोटा होता है, छोटा यूरिनरी ब्लैडर होता है फीमेल्स में। क्यों? क्योंकि उनके यूरिनरी ब्लैडर के ऊपर इधर के सेक्शन में क्या होता है, यूट्रस प्रेजेंट होता है। तो यूट्रस के प्रेजेंस की वजह से फीमेल्स में यूरिनरी ब्लैडर का साइज़ थोड़ा सा स्मॉल हो जाता है, क्योंकि जगह इसको भी चाहिए। मेल्स में यूट्रस थोड़ी ना होता है, तो मेल्स में यूरिनरी ब्लैडर का साइज बिगर होता है, फीमेल्स में यूट्रस के प्रेजेंस की वजह से यूरिनरी ब्लैडर थोड़े स्मॉलर साइज का होता है। तो इतनी बात में समझ में आ रही है। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस जगह पे, तो ये आपका थोड़ा सा और ब्रॉड डायग्राम दिखाया हुआ है यूरिनरी ब्लैडर का। अब देखो जो पीछे की साइड से ये आपके यूरेटर वाले पाइप आ रहे हैं, ये ऊपर से आके नहीं गिरते, यूरिन को ऊपर से नहीं गिराएंगे, बैक साइड से कनेक्टेड होंगे और यहाँ से ऑरिफिस होंगे, यहाँ से होल्स होंगे जिनसे ये कनेक्ट होकर यहाँ से यूरिन को भरना शुरू करेंगे। समझ में आ रही है ना बात? तो पीछे की साइड से कनेक्ट होकर यहाँ से यूरिन भरना शुरू होगा इस बैग के अंदर, और फाइनली बैग के अंदर इकट्ठा होता रहेगा, इकट्ठा होता रहेगा। इसके अंदर बहुत सारे ऐसे हार्मोन्स, बहुत सारे ऐसी चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं जो उस यूरिन में बैक्टीरिया प्रोड्यूस ना हो उसे बचाती हैं। नहीं तो भाई सोचो यूरिन इकट्ठा होते होते तो उसके अंदर बैक्टीरिया हो जाएंगे ना, ऑब्वियसली बात है वो वेस्ट मटेरियल है, तो बैक्टीरिया वगैरह प्रोड्यूस ना हो उसका भी ख्याल ये यूरिनरी ब्लैडर रखता है। इस तरह की स्ट्रक्चर बनाई हुई है। और फाइनली जब ये बैग यहाँ से भरता है तो इस पर्टिकुलर सेक्शन से, इस पर्टिकुलर जगह से, यहाँ से इसको यूरेथ्रा वाली ट्यूब बोलते हैं, इस जगह से ये पास आउट होता जाएगा और फाइनली बॉडी से बाहर कर दिया जाएगा। तो ये सेक्शन, ये ट्यूब क्या कहलाती है, यूरेथ्रा कहलाती है। बाकी साइड में हिप बोन्स हैं तो इनका हमें खैर कुछ नहीं करना। तो ये बड़ा बिट एक अच्छा सा डायग्राम है जहाँ से तुम्हें यूरिनरी ब्लैडर के बारे में और बेटर जानकारी मिल जाती है। ठीक है भाई, तो ये भी आपका एक्स्ट्रा पॉइंट हो गया आपके समझने के लिए।
नेक्स्ट में चलते हैं। बाकी नामों पे ध्यान मत दो, ये तो बहुत डिटेल में बहुत कुछ बातें होती हैं, बड़ी क्लास में कभी आएंगी। फिर भी बहुत कुछ बता रहा हूँ ताकि अब टेंथ क्लास में पढ़ना आसान हो जाए, इन चीज़ों को दिक्कत ना हो कहीं पर भी। चलिए एक और इंपॉर्टेंट लास्ट में पॉइंट कि हमारी बॉडी में, हमारी मतलब फीमेल्स बॉडी में, फीमेल पर्सन की बॉडी में होता क्या है कि एक हार्मोन यूरिन में एक्स्ट्रा रिलीज होता है प्रेगनेंसी के टाइम पे, जिसको बोलते हैं एच सी जी हार्मोन। ये ऐसे लिखा जाता है, एच और सी स्मॉल में कैपिटल जी होता है। नाम क्या होता है? Human chorionic gonadotropin, human chorionic gonadotropin hormone. तो ये एच सी जी वाला हार्मोन फीमेल्स में प्रेगनेंसी के टाइम पर रिलीज होता है। अगर ये हार्मोन यूरिन में प्रेजेंट है तो उसका मतलब वो पर्टिकुलर वुमेन प्रेग्नेंट है। तो यहाँ पे ये हार्मोन वाला जो टेस्ट होता है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ग्रेव इंडेक्स टेस्ट। तो ये बहुत छोटी सी बेसिक बातें हैं जो टेंथ क्लास तक अगर आप साइंस पढ़ रहे हो तो यू मस्ट नो दैट कि हाँ इस तरह का हार्मोन यूरिन में अगर प्रेजेंट होता है तो वो प्रेगनेंसी डिनोट करता है। और उस टेस्ट को क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ग्रेव इंडेक्स टेस्ट। इस तरह की किट आती है जहाँ पे हम लोग यूरिन की कुछ ड्रॉपलेट्स पुट करते हैं तो उसमें कुछ सिस्टम होता है, कलर दिखा देता है, तो उसके अकॉर्डिंग पता लग जाता है कि वो कलर वेरिएशन अगर हुआ है तो उसका मतलब यूरिन के अंदर एच सी जी हार्मोन है, एच सी जी हार्मोन है तो वो पर्टिकुलर वुमेन प्रेग्नेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो इस तरह की किट यहाँ पे अवेलेबल होती है, लिखा हुआ भी है, देखो एच सी जी लिखा हुआ है। तो एच सी जी की फुल फॉर्म अब तुम्हें पता लग गई ना, ह्यूमन कॉर आयनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन होता है और ये फीमेल्स में रिलीज होगा प्रेगनेंसी के टाइम पे, यूरिन में ये आ जाता है। तो इससे टेस्ट कंफर्म हो जाता है फाइनली, और टेस्ट का नाम क्या है? ग्रेव इंडेक्स टेस्ट इसको हम बोलते हैं। तो इतनी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? चलिए बहुत कुछ मैंने पढ़ा दिया, ये आपका अब होमवर्क फाइनली। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के बारे में बात कर रहे हैं कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन क्यों पॉसिबल हो पाता है। एफरेंट और इफरेंट आर्टेरियोल का पंगा तो जो था उसमें समझा दिया, अच्छे से क्लियर करा दिया। तो यहाँ तक आपकी Nephron की जो स्ट्रक्चर थी, यूरिन फॉर्मेशन के जो स्टेप्स थे, वो बहुत डिटेल में जितना इजी हो सकता था उसको करके बता दिया है। यूरिन उसका Nephron का जो डायग्राम फर्स्ट वाला था वो आप ड्रॉ करोगे अच्छे से, एग्जाम में आपको बनाना भी आना चाहिए अगर आता है। यूरिन फॉर्मेशन के स्टेप बता दिए, किडनी सिर्फ यूरिन फॉर्मेशन नहीं करती और भी बहुत सारे काम करती है, वो भी बता दिए, उसको ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से हमारा एक्सक्रीशन का बहुत सारा सेक्शन खत्म हो गया। अब जब नेक्स्ट क्लास लास्ट क्लास आएगी इस एक्सक्रीशन की, उस क्लास के अंदर आर्टिफिशियल किडनी के बारे में पढ़ाऊंगा, जिसमें डायलिसिस प्रोसेस बोलते हैं हम लोग, वो कैसे होता है, कब ज़रूरत पड़ती है उस चीज़ की। इसके अलावा प्लांट्स में एक्सक्रीशन कैसे होता है, बहुत छोटा सा टॉपिक है, उसको भी हम लोग नेक्स्ट क्लास में साथ में कवर कर लेंगे। तो सारी बातें एक्सक्रीशन के पार्ट नंबर थ्री में आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है भाई, चलो।